जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, bihar police सिपाही की परीक्षा के लिए आज हम लोग फिर से हिस्ट्री यानी कि भारतीय इतिहास से टोटल 40 सिलेक्टेड प्रश्नों का एक छोटा सा टेस्ट लेकर आए हैं, जो कि साथियों आपके bihar police एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो साथियों आप सभी आज के इस टेस्ट को ध्यान से पूरा लगाइए। और देखिए साथियों, DAILY हम लोग इसी तरह से किसी न किसी सब्जेक्ट से टेस्ट लगा रहे हैं। तो साथियों आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप सभी DAILY क्लास को अटेंड कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, रात के आठ बज चुके हैं, फटाफट से आप सभी लाइव में आ जाइए। सभी फ्रेंड्स को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखिए, विलियम बेंटिक द्वारा निम्न में से किस सुधारक उपाय को लागू नहीं किया गया था? सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए, बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन है। लॉर्ड विलियम बेंटिक कौन थे? भारत के प्रथम गवर्नर जनरल। तो साथियों विलियम बेंटिक द्वारा इनमें से किस सुधारक उपाय को लागू नहीं किया गया था? तो साथियों यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा? दासता का अंत। ए ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, दासता का अंत। बाकी ठगों का दमन, सती प्रथा का अंत, धर्म में परिवर्तन के कारण असमर्थताओं को दूर करना, ये सभी उपाय लागू किया गया था। भारत ने दासमिक मुद्रा प्रणाली को किस वर्ष में शुरू किया था? बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चन है, चलिए आप सभी आंसर बताइए। तो साथियों भारत ने दासमिक मुद्रा प्रणाली को किस वर्ष में शुरू किया था? तो याद रखिएगा 1956। पूरा डेट है 28 दिसंबर 1956। आगे देखिए, अवध में किसानों का नेतृत्व किसने किया था? मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, इस पर आप सभी स्टार मार्क कीजिए। अवध में किसानों का नेतृत्व किसने किया था? तो साथियों यहाँ पर इसका सही जवाब है बाबा रामचंद्र। देखिए अवध क्षेत्र में किसानों का नेतृत्व बाबा रामचंद्र ने किया था। बाबा रामचंद्र के प्रयासों से ही 17 अक्टूबर 1920 को, याद रखिएगा 17 अक्टूबर 1920 को प्रतापगढ़ जिले में अवध किसान सभा का गठन भी हुआ था। तो याद रखिएगा आंसर यहाँ पे क्या होगा? बाबा रामचंद्र। राजनीति से धर्म कभी अलग नहीं हो सकता, यह शब्द किसने कहा था? चलिए अच्छा क्वेश्चन आंसर बताइए। राजनीति से धर्म कभी अलग नहीं हो सकता, यह शब्द किसने कहा था?
तो साथियों ये कहा था महात्मा गांधी जी ने। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, महात्मा गांधी। निम्नलिखित में से कौन सी पार्टी का संगठन डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा स्थापित नहीं किया गया था? चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच के लिए आंसर बताइए। तो साथियों ये है दलित मुक्ति मोर्चा पार्टी, इसका संगठन डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा नहीं किया गया था। बाकी समता सैनिक दल, स्वतंत्र मजदूर संघ, the Republican Party of India, इन सभी पार्टी का संगठन डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा स्थापित किया गया था। भारत में पहली बार किसने वार्षिक आय का अनुमान किया था? इस क्वेश्चन को हमने पहले भी आपको बहुत बार बताया है, आंसर बताइए। भारत में पहली बार किसने वार्षिक वार्षिक आय का अनुमान लगाया था? तो साथियों इस क्वेश्चन का सही जवाब है दादा भाई नौरोजी ने। यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। दादा भाई नौरोजी को भारत का वृद्ध पुरुष भी बोला जाता है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता था? कल भी शायद हमने इस क्वेश्चन को बताया था, सीमांत गांधी या फिर फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता था? तो साथियों इसका सही जवाब है खान अब्दुल गफ्फार खान। इसे ही फ्रंटियर गांधी या फिर सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। निम्न में से कौन सी प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी? चलिए क्वेश्चन नंबर आठ के लिए आंसर बताइए। कल हमने आपको बताया था प्रार्थना समाज की स्थापना के बारे में, जो कि अठारह सौ सड़सठ में आत्माराम पांडुरंग के द्वारा किया गया था। तो प्रार्थना समाज की मांग इनमें से कौन सी नहीं थी? तो लड़के एवं लड़कियों के विवाह आयु में वृद्धि करना, यह प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी। बाकी स्त्री शिक्षा, विधवा पुनर्विवाह, अस्पृश्यता की समाप्ति, ये सभी मांग थी। 1926 में नौजवान भारत सभा किसके द्वारा बनाई गई? चलिए बिल्कुल टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आंसर करते चलिए। नौजवान भारत सभा कब बनी थी? तो 1926 में। तो साथियों इसका सही जवाब है भगत सिंह के द्वारा। राजस्व में रैयतवाड़ी प्रयोग का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था?
तो देखिए साथियों, रैयत रैयतवाड़ी प्रथा की जो शुरुआत है वो 1820 में सर थॉमस मुनरो, ध्यान रखना है नाम सर थॉमस मुनरो और कैप्टन अलेक्जेंडर रीड के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन में देखिए थॉमस मुनरो नहीं है, ऑप्शन में अलेक्जेंडर रीड दिया हुआ है। तो दोनों नाम आपको ध्यान रखना है, सर थॉमस मुनरो और कैप्टन अलेक्जेंडर रीड। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? Alexander Read. Gandhi ji ने दांडी यात्रा प्रारंभ किया था। चलिए बिल्कुल आपको सोच समझकर आंसर करना है। और साथियों जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आप सभी सेशन को साथ में लाइक करते हुए चलिए। तो गांधी जी ने दांडी यात्रा प्रारंभ किया था, कब किया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? साबरमती आश्रम से। कहाँ से किया था? साबरमती आश्रम से, 12 मार्च 1930 को। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो कल भी इस क्वेश्चन को हमने बताया था, इनकलाब जिंदाबाद एक उर्दू नारा है जिसका अर्थ होता है क्रांति की जय हो, और यह नारा दिया था भगत सिंह ने। भारत में कलेक्टर पद का सृजन कब हुआ था? चलिए तेरह के लिए आंसर बताइए, अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। भारत में कलेक्टर पद का सृजन कब हुआ था? तो साथियों इसका सही जवाब है 1772 में हुआ था। और किसके समय में? तो याद रखिएगा भारत में कलेक्टर के पद का सृजन वॉरेन हेस्टिंग के समय में हुआ था। पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठे निम्न में पराजित हुए थे। किससे हुए थे? अफगान से, मुगल से, अंग्रेज से या फिर डी फ्रेंच से। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था। तो याद रखिएगा 1761 में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था और इसमें मराठा पराजित हुआ था किससे? तो इसका सही जवाब क्या होगा? अफगान से। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। पानीपत का प्रथम युद्ध याद रखिएगा 1526 में हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। दूसरा युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छप्पन में और तीसरा युद्ध हुआ था अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में। और इस लड़ाई में मराठा सेनापति सदाशिव राव भाव अफगान सेनापति अब्दाली से मात खा गया था। तो ऑप्शन में अफगान दिया हुआ है। सती प्रथा पर निम्नलिखित ने रोक लगाई थी। देखिए क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है, इसे ध्यान रखिएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कब? तो अठारह सौ उनतीस में, और इसमें सहयोग दिया था राजा राम मोहन राय ने। भूदान यज्ञ से कौन संबंधित है?
तो कल भी हमने बताया था भूदान यज्ञ से संबंधित है विनोबा भावे, आचार्य विनोबा भावे। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही है। आगे देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? यहाँ से देखिए आपको ये भी याद कर लेना है, विनोबा भावे का जन्म हो सकता है पूछ ले तो 11 सितंबर अठारह सौ पंचानवे को महाराष्ट्र में हुआ था विनोबा भावे का जन्म। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना सिंपल सा क्वेश्चन है, 28 दिसंबर 1885 को होती है। याद रखिएगा ए ओ ह्यूम के द्वारा इसके संस्थापक थे। और किसके समय में हुआ था आप लोग थोड़ा सा कमेंट करके बताइए, देखते कितने बच्चे को याद है। विश्व के प्रथम धर्म महासम्मेलन में किस भारतीय ने भाग लिया था? तो विश्व का प्रथम जो धर्म महासम्मेलन हुआ था ये हुआ था शिकागो में। कब हुआ था? तो अठारह सौ तिरानवे में, और इसमें भाग लिया था स्वामी विवेकानंद ने। निम्न में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा? तो ये कहा था वी डी सावरकर ने। किसने कहा था? वी डी सावरकर। पूरा नाम क्या है? विनायक दामोदर सावरकर। स्वाधीनता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह किसका कथन है? तो साथियों ये कथन है बाल गंगाधर तिलक का। यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही है। करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो साथियों करो या मरो का नारा 1942 में दिया गया था भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, और दिया था महात्मा गांधी जी ने। महात्मा गांधी के अनुसार धर्म का अभिप्राय क्या है? तो साथियों महात्मा गांधी के अनुसार धर्म का अभिप्राय क्या है? आत्मज्ञान। देखिए सी ऑप्शन में यहाँ पर दिया हुआ है आत्मज्ञान। निम्नलिखित में से भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? चलिए यहाँ पर सभी का आंसर सही है, लॉर्ड विलियम बेंटिक। भारत में सबसे पहली रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? तो साथियों भारत में सबसे पहली रेलगाड़ी चलाई गई थी अठारह सौ तिरपन में। देखिए बी ऑप्शन में दिया हुआ है अठारह सौ तिरपन में। और यहाँ से ध्यान रखना है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल हो जाएगा लॉर्ड विलियम बेंटिक, लेकिन बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल पूछे तो क्या होगा? वारेन हेस्टिंग, जो कि ए ऑप्शन में दिया हुआ है। भारत में विद्युत आपूर्ति सबसे पहले कहाँ पर शुरू हुई थी?
तो साथियों सर्वप्रथम अठारह सौ संतानवे में दार्जिलिंग में बिजली की आपूर्ति शुरू हुई थी। तो देखिए डी ऑप्शन में दिया हुआ है, कहाँ पर? दार्जिलिंग में। किस कांड के कारण असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा था? चलिए अच्छा क्वेश्चन आंसर बताइए। तो कौन सा कांड है जिसके कारण असहयोग आंदोलन को वापस लेना पड़ा था? तो ये है चौरी चौरा कांड। यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही जवाब है, जो कि हुआ था फरवरी 1922 में। इसी के कारण असहयोग आंदोलन को वापस लेना पड़ा था। असहयोग आंदोलन की शुरुआत होती है 1 अगस्त 1920 से। किसने किया था? महात्मा गांधी जी ने। आप लोग कमेंट करके बताइए चौरी चौरा जो ये जगह का नाम है ये किस राज्य में है? जालियांवाला कांड किस वर्ष में हुआ था? ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। सी ऑप्शन में दिया हुआ है पंजाब के अमृतसर में। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? चलिए आंसर करते चलिए। ब्रह्म समाज, आर्य समाज, आत्मीय सभा, इन सभी को ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो ब्रह्म समाज की स्थापना जो है 1828 में किया गया था। किसके द्वारा? राजा राम मोहन राय के द्वारा। और साथियों 1815 में राजा राम मोहन राय ने ही आत्मीय सभा की स्थापना किया था, इसे भी ध्यान रखिएगा। आर्य समाज की स्थापना पूछे तो 1875 में किया था किसने? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। और साथियों स्वामी दयानंद सरस्वती ने ही नारा दिया था वेदों की ओर लौटो। और इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक है सत्यार्थ प्रकाश। सत्यार्थ प्रकाश किसकी पुस्तक है? स्वामी दयानंद सरस्वती की। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड विलियम बेंटिक। यहाँ पे पूछा गया अंतिम कौन था? तो साथियों इसका सही जवाब है सी राजगोपालाचारी। ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? सी राजगोपालाचारी। निम्नलिखित में से कौन सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, खान अब्दुल गफ्फार खान। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष नहीं पूछा गया है, केवल महिला अध्यक्ष। तो साथियों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट। इन्होंने 1917 में कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। और सरोजिनी नायडू की बात करें तो ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी, जिन्होंने 1925 में कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता किया था। महात्मा गांधी की मृत्यु कब हुई थी? इस क्वेश्चन को भी हमने कल बताया था।
बिल्कुल सही आंसर दिए हैं 30 जनवरी 1948 को। गोवा पुर्तगालियों से कब मुक्त हुआ था? तो साथियों, भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है गोवा जो सबसे बाद में आज़ाद हुआ था। कब हुआ था? 1961 में। गोवा की राजधानी पणजी है। तिलका मांझी का जन्म किस ईस्वी में हुआ था? सही आंसर है 1750। साथियों, तिलका मांझी का जन्म भागलपुर में हुआ था, इसे भी ध्यान रखिएगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो साथियों, 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत होती है और 1928 में बारदोली सत्याग्रह। रंपा विद्रोह कब हुआ था? तो देखिए साथियों, रंपा विद्रोह जो है ये 1917 से 1923 के बीच में हुआ था। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है, 1917 में प्रारंभ हुआ था तो प्रारंभ दिया हुआ है बी ऑप्शन में 1917। भारत में प्रथम साम्यवादी मुख्यमंत्री कौन था? सही आंसर है ई एम एस नंबूदरीपाद। याद रखिएगा, केरल के मुख्यमंत्री थे भारत के, और कौन थे? आ, प्रथम साम्यवादी मुख्यमंत्री। जवाहरलाल नेहरू का निधन किस वर्ष में हुआ था? तो साथियों, पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, इनका निधन हुआ था 27 मई 1964 को। भारतीय जनसंघ के संस्थापक कौन थे? तो साथियों, भारतीय जनसंघ के संस्थापक कौन थे? डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। यहाँ पर देखिए ए ऑप्शन में दिया हुआ है। चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। अवध में किसानों का नेतृत्व किसने किया था? इसका आंसर आप सभी को कमेंट करके बताना है। तो चलिए साथियों, आज के लिए इतना ही। अब आप लोग ये भी बता दीजिए आपने आज के इस 40 प्रश्न में कितने प्रश्न सही किए हैं।